हेलो जी, असलाम लेकॉम, तो कैसे हैं आप सब है जी, यहाँ पर नाश्टे का टाइम और मैं बना रही हूँ जी, अपने लिए सेंडवीच, कुछ तना दिनों से मैं थी बीमार, तो फिर में जो नाम मी ने बना के दिये हैं मतन के कबाब, तो थोड़ी सी ताकत आ जा जा इस पर मैं डाली है को टीवी काली मिर्च, आप लोग ने कभी ट्राइ किया है, पिसी वी से अगर आप को टीवी काली मिर्च ट्राइ करोगे ना तो उसका टेस्ट बहुत ज़दा अच्छा आता है, तो फिर चेंज वाली चीज तो हमें अच्छी लगती है, और जी, जो कबाब जाना है, जी हमें बजार, तो बस जल्दी-चल्दी से ये काम करी थी, मैं कुछ नजरूरत की चीज़े लेनी थी, तो बस जल्दी-चल्दी से नाश्ता कर लूँगी, ब्रैट को भी मैंने सेक लिया, और ना गी के बगार तो मुझे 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 नहीं आता, तो मैंने थोड़ा-थोड़ा घी भी लगा लिया था ब्रैट के ओपर, ताकि ना थोड़ी सी क्रिस्पी-क्रिस्पी सी हो जाओ, तो तेस्ट काफी अच्छा आता है, और ये गला जो है ना मेरा खराब है, इसको आप लोग ना बस छोड़ दीजेगा, जादा फोकस नहीं कीज आता है, तो यहां पर मैं शूट करी थी हाथ से ही, यूँकि एक वीडियो मैंने स्टैंड से रखके शूट की थी, तो वह सारी खराब हो गई थी, तो अब मैं पहले उसको मैं देख लूँ कि उससे कैसे शूट की जाती है, उसके बाद ना मैं इंशाला जल्दी शूट आता है, काफी टेस्ट ही था, लेकिन फिर भी मैंने यहां से थोड़े से कबाब जो थे वनकाल के अम्मी को दे दिये थे, मेरा खाने का बिल्कुल दिल निंग करता है, पिर आ गई हूँ जी मैं अपने कमरे में और यहां पर मैं कर रही थी अपनी अलमारी की सफाई, अगर ना करो, लेकि मेरा दिल कर रहा था, बस मैं उसे खोला तो मुझे अच्छी नहीं लग रही थी, तो इस तरीकी के ना जो शुज वाले बॉक्सिस होते हैं, मैं यह निकाल लेती हूँ क्योंकि मेरी जो हम इसको सिंगार में बोलते हैं, तो यह जो ड्रेसिंग है, तो अगर आपको ना मेरी जोल्री की क्लेक्शन चेक करनी है, तो मैं ना एक वीडियो बनाई थे, आप लोग देख लेना काफी प्यारी प्यारी जोल्री है, और से मैं किस तरही से रखती हूँ, वो भी आपको ना उसी वीडियो के अंदर मिल जाएगा, तो बस अब मैं यहाँ अपर सारे चीज़ों को अरेंज करी थी, जल्दी जल्दी काम करें थे, फिर हमें जाना है बाजार, और जी देखो, हमने इतने सारे कपड़े देखे थे, अपने हस्बें के लिए कपड़े और अमीने लेने थे, मेरे बाई के लिए, तो ना यह जो हलके हलके कलर होते हैं, ये वाले हमें जादा अच्छे लगते हैं और इसके नीचे ये जो ब्लू वाला ना ये हमें पसंद नहीं आ रहा था हमने काफी सारे कपड़े देखे थे, मोटे में, स्टाफ में भी देखे थे, पतले वाले में भी देखे थे, पिर हमने कुछ पसंद के थे, उसके बाद हम गये थे, ज्वैलरी शॉप पे हमें जाना नहीं था, लेकिन बस प्यारी सी ज्वैलरी निज़र आ रही हो, तो फिर ब मोटे वाले थे, पतले वाले, फिर हम खाला के साथ गये थे, कुछ लेसिस धागे लेने, और वो ले रही थी और मैं यहाँ पर देख रही थी, सारी कनारी वगएरा को मुझे बहुत प्यारी लगती है, फिर हमने कुछ बटन्स ले लिए, उसके बाद ना हम एक और जोलरी मैं यहाँ से लेनी थी, तो हम वही लेने गए थे, और यह जोलरी वगएरा को मैंने वैसे रिकॉर्डिंग की थी, फिर मैंने यहाँ से ली थी कुछ पोनिया, मुझे बहुत जादा अच्छी लगती है, चोटी चोटी पोनिया, पिने लेना, यह बहुत जादा प्यारी हमने ले थे, चोले चावल, अगर कोई ना मेरे एरिया से है, देख रहा है, वीडियो तुने पता चल गया होगा कि हमने कहां से ले थे, अम्मी ने बोला था कि यहाँ पे काफी अच्छे होते हैं, तो मैंने का अगर अच्छे होते हैं, तो बुक भी लगी है, तो ले ले ल वो काफी बार एक बार एक सा बनावा था और चट्मी तो बहुत ही जादा कमाल थी बहुत जादा मज़ाया था अब जी दिखाती हूँ मैं आपको अपनी मज़ेदार सी शापिंग तो दो देखो मैं इतनी सारी चीज़ें लेकर आई थी और इन में से जादाता चीज़ें जो थी ना वो मेरी जो मुझे लेनी थी वही मैं लेनी गी थी और कुछ मैसे लेकर आई थी सबसे इंपॉर्टन्ट है यह लुफा काफी टाइम से मुझे चाहिए था इसको बात स्पॉंज भी बोलते हैं यह बहुत जादा मज़ेका होता है और अगर नहीं करते हैं तो आप मेरे कहने पर यूज़ करना यह बहुत जादा मज़ेका होता है फिर मैं यह पर कुछ स्किन केर की चीज़ें लाई थी और सबसे इंपॉर्टन्ट है जी मेरा यह फेस वाश यह एक पर मेरे स्पेंड लाई थे बहुत ही जादा मज़ेका थ तो अब मैं इसको हमेशा लेती हूँ वाईसी का है एकनी वाला वाईटनिंग फेस वोश तो वाईटनिंग का तो बता नहीं लेकिन यह मुझे बहुत जादा अच्छा लगता है क्योंकि इससे मेरे स्किन पर कोई भी जो है ना ऐसा कुछ नहीं हुआ कि अलर्जी वगरा हो उसे भी कोई अलर्जी वगरा कभी मुझे फेस पर नहीं होई है तो फिर मैं यह भी लेकर आई थी और यह लाई थी मैं हाथई पाउंग के लिए गोल्ड क्रीम इसको ब्लीच वाली क्रीम होती है फेस पर मैंने कभी ट्राय नहीं की मुझे नहीं पता कैसा एफेक्ट देती हाथ पाउंपर मैंने ट्राइ किया है और मैंने फस्ट टाइम लिया था जी ये शीट मास तो इसको मैं ट्राइ करूंगी फिर बताऊंगी ये कैसा होता है ये था जी डिवाज यूके का और मुझे अच्छा लग रहा था मैं ले आई थी और फिर मैंना दो ये शेड भी दिखा देती हूँ अच्छा था और उसको रहसे हाथ लगा देते तो तो वो निकल जा देती लेकिन ये जो थी वह ऐसे रिमूव नहीं हो रही थी तो मुझे ये अच्छी लगी फंक्शन पे आप लगाओ या फिर आप लोग वीडियो बनाने पर देते थे बहुत दो मज़ा था और ये चोटी वाली नहीं मेरे पहले भी बहुत सारी है और मैंने और भी ले लिये और यह मेरा लाव एट फर्स साइट इसको मैंने देखते ही पसंद कर लिया था और फिर मैंने ये ले आई थी एक जगह से मैंने ये ली थी और दूसरी मैंने ली थी ये जीनत तो यह मैचिंग हो रही थी तो फिर मैंने ली ये भी ले ली थी और इसके साथ नहीं मैं सोच रहे हैं और इसके साथ नहीं मैं सोच रहे हैं अच्छा जी देख लो आप लोग ये दो मैंने कलर लिये थे क्योंकि ये मेरे बिन के पास जो आरे के कलर नहीं थे तो मैंने सुचा थोड़ा सा चेंज हो नेक्स टाइम फिर और ले लोगी फिर जी राओ थोरी थी तो मुझे याद आए कि सुबह मैंने कपड़े दोए थे तो मैं गई चत पे इतने प्यारे प्यारे नजारे थे क्या आसमान रंग दिखा रहा था जी बहुत प्यारे लग रहा था थोड़े दिर के लिए मैं इसको देख रही थी फिर मुझे आदे जी मैं तो कपड़े लेने हैं हूँ तो जल्दी से मैंने वहां से लिए कपड़े और फिर मैं आगई थी नीचे थोड़े टाइम के लिए ना मैं यहां पे फिर वीडियो बनाने के लिए भी रुकी थी क्योंकि बहुत दासमान खुबसूरत सा लग रहा था सूरिज डूब रहा था बहुत ज़्यादे प्यारा लग रहा था और जी एक और बात आप लोगो से शेर्ट करने थी कि में भी जो रूम का जो बलब वगयर थे न वो बहुत ज़्यादा हलकेत वारे थे सुरोशनी नहीं और इसी तो मैंने अब चेंज करवा लिया है तो अब मैं आपको रूम टूर भी इंशायला जल्दी दूँगी और से नह मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और मैंने रात को गरम कर लिये थे नान मुझे नान बहुत अच्छा लगते हैं और हमारे राके में इतने अच्छी वाराइटी वाले मिलते भी ने तो भी जो मिलता है वहीं खा लो और ये नान रिखे वेज़े तो फिर मैंने इसको थोड़ा सा घी लगाया गरम किया और घर में बनी हुई थी जी मटर और डाल की सालन और फिर मैंने नाचाय बनाई थी स्पेशली नान काने के लिए मुझे बहुत अच्छा लगता है काफी दर्या गरम है आचाय के साथ काती हूं चावल की रोटी बाजरी की रोटी मकई की रोटी सारे चाय के साथ अच्छी लगती अच्छी है झाल झाल